नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
Rajender Parsad, रहने वाले वैसे यूपी के हैं। ग्राम व पोस्ट मरवटिया बाबू, जिला बस्ती, उत्तर प्रदेश।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा आपने कब ली?
6 जून 2013 को।
सर sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
सर जी, भक्ति साधना क्या हिंदू धर्म में जन्म होने के कारण जो पारिवारिक होते थे, देवी देवताओं की भक्ति करते थे, खासकर जो है माता जी की पूजा करते थे और देवी देवताओं की जो है पूजा करते थे, जो पारिवारिक घर में होता था। हमें तो जो है हानि भी महसूस हुई क्योंकि जो है हम शारीरिक कष्ट हमारे पास बहुत ज़्यादा थे। कमर के नीचे से पैर तक जो है हमारा जो है ये उठता नहीं था, एकदम सुन्न हो जाता था। वैसे डॉक्टर तो सायटिका बता रहे थे कि सायटिका जो है हुआ है, और उसी के जो है नस भी कटवाते थे, जो बताते थे पैरों के डॉक्टर से भी इलाज करवाते थे। कुछ भूत प्रेतों का भी साया था जो उसके चक्कर में भी लोस ही लोस था सर जी।
सर फिर sant rampal ji maharaj के बारे में जानकारी आपको कहाँ से हुई?
सर जी, जानकारी हमें sant rampal ji maharaj की ऐसे मिले कि जो है यहाँ दिल्ली से हम गांव जा रहे थे तो बस में ज्ञान गंगा नामक पुस्तक मिली थी। उस पुस्तक को पढ़ कर के जो है हम sant rampal ji maharaj के शरण में आए हैं।
सर हमने सुना है कि sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद श्रद्धालुओं को बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं, चाहे वो आर्थिक हो, शारीरिक हो, मानसिक हो या भौतिक हो। तो क्या आपको भी कुछ लाभ प्राप्त हुए sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद?
सर जी, लाभ जैसे हमारे सायटिका हुई थी, सायटिका के ठीक करवाने के चक्कर में बहुत डॉक्टरों के भी दिखाए और किसी ने बताया कि ये जामा मस्जिद पे जो है वैद्य हैं, वो जो नस काट करके खून निकाल निकाल करके जो है ठीक करते थे। सर जी जो है वहाँ हम एक डेढ़ महीने तक जामा मस्जिद पे गए थे। वो एक दिन छोड़ करके एक दिन हाथ के नसें काटते थे, दूसरे दिन जो है पैर के नसें काटते थे। वहाँ से भी जो है हमें कोई लाभ नहीं हो पाया था डेढ़ महीना जो है जाने के बाद भी। उसके बाद जब ज्ञान गंगा पुस्तक मिली, sant rampal ji maharaj जी के शरण में जब गए हैं, वहाँ जाने के बाद हमें जो है उस चीज़ का जो है तुरंत हमें लाभ हुआ। वहाँ से नाम लेकर के आए, दस दिन के अंदर जो हम जो है चल फिर नहीं पाते थे, वो दस दिन के अंदर वो जो है बीमारी हमारी गायब हो गई। और जो घर में भी भूत प्रेतों का भी साया था कि घर में जो है कभी डिस्टर्ब हो जाते थे, दिमाग काम नहीं करता था कि हमें ड्यूटी जाना है, काम पे जाना है या क्या करना है। वो जो है हमें इधर उधर जो है बौखला के रखते थे। यहाँ से घर से निकलते थे कि हम ड्यूटी जा रहे हैं, लेकिन हम कहीं जो है और दूसरे जगह पहुंच जाते थे। हमें नहीं पता चल पाता था कि हम ड्यूटी जा रहे हैं कि या दूसरे जगह जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें sant rampal ji maharaj जी के शरण में आने के बाद जो है ये हमारा प्रेत बाधा का भी ठीक हुआ और रोग का भी हमारा जो है ठीक हुआ है। सर जी नशा भी करते थे, बीड़ी भी पीते थे दारू भी पी लेते थे, कभी कभार जो है गुटखा भी खाते थे, और ये सारी नशाएं, सारी बुराइयां जो है sant rampal ji maharaj जी के शरण में जाने के बाद ये सारी बुराइयां जो है उसी दिन से छूट गई। बीड़ी का भी, गुटखे का भी, तंबाकू का भी। सबसे बड़ा लाभ तो सर जी जो है यही हुआ कि sant rampal ji maharaj जी के शरण में जाने के बाद ये सारी बुराइयां जो है सारे विकार दूर हो गए और शारीरिक लाभ मिला, आध्यात्मिक लाभ मिला, परमात्मा का हमें पहचान हुआ। हम ब्रह्मा विष्णु महेश को जो है कोई बता देता ब्रह्मा जी भगवान है, कोई कहता विष्णु जी भगवान है, कोई जो है शंकर जी को बता, हम उसी पर आधारित थे। परमात्मा तो sant rampal ji maharaj जी के शरण में आने के बाद हमें पता चला कि परमात्मा कबीर साहब हैं, जिसकी भक्ति करने से हमें मोक्ष प्राप्त होगा।
सर, जो जनसमुदाय आपको देख रहा है और वह भी किसी न किसी बीमारी से ग्रस्त है, तो क्या वो भी sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद ठीक हो सकते हैं?
जिस तरीके से हम दुखी थे और संसार में सारे भाई बहन दुखी हैं, तो वो जो है इस चीज़ पर विचार करें, sant rampal ji maharaj जी का ज्ञान सुने, समझें और अपना कल्याण करवाएं sant rampal ji maharaj जी से नाम उपदेश लेकर के।
सर, अब एक आखिरी क्वेश्चन आपसे, sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
चैनल पे sant rampal ji maharaj जी के सत्संग आते हैं और साधना चैनल ही नहीं, श्रद्धा चैनल, ईश्वर चैनल, वाणी चैनल और भी अन्य चैनलों पे सत्संग आते हैं sant rampal ji maharaj के। सत्संग के दौरान जो सत्संग sant rampal ji maharaj का आता है उस पे जो है पीली पट्टी चलती है, पट्टी पे जो है नंबर आते हैं सत्संग के, उस नंबरों पे जो फ़ोन करके संपर्क करें। आपको जो आप कहाँ से बोल रहे हैं आपको जो है बता दिया जाएगा। आपके नज़दीकी जो नामदान केंद्र होगा वहाँ आपको जो है बता दिया जाएगा, वहाँ से आप नाम लेकर अपना कल्याण करवाएं।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।